Bihar के शिक्षा मंत्री एक नंबर के मूर्ख व्यक्ति हैं और उनके जो नेता हैं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, चाचा भतीजा जो है वो पलटू राम और सल्टू राम हैं। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. ये बोल दरअसल बीजेपी सांसद Ashwini Choubey के हैं। Ashwini Choubey ने Bihar के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर को लेकर बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि प्रोफेसर चंद्रशेखर जो है वो एकदम मूर्ख व्यक्ति हैं और चाचा भतीजा जो है वो पलटू राम एक है तो दूसरा सल्टू राम है। आपको बताते चले कि Bihar में शिक्षक अभ्यर्थी लगातार सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। जहां एक तरफ शिक्षक नियमावली में संशोधन के बाद लगातार शिक्षक अभ्यर्थी सरकार के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ विपक्ष जो है वो सरकार को एक मौका नहीं छोड़ रही है घेरने को। तो Ashwini Choubey ने शिक्षा मंत्री को लेकर ये बयान देते हुए कहा है कि वो एक नंबर के मूर्ख इंसान हैं। आपको बताते चलें कि दरअसल दरभंगा में Ashwini Choubey मोदी सरकार के 9 साल की उपलब्धियां बताते पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि मोदी सरकार की तारीफ की और कहा कि एक बार फिर मोदी सरकार आएगी और बीजेपी को 400 से ज्यादा सीट मिलेगी। विपक्षी एकता पर हमला बोलते हुए कहा कि विपक्षी दलों की बारात तो तैयार है लेकिन दूल्हे का पता ही नहीं है। नीतीश कुमार पर हमला बोलते हुए कहा कि वो मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं। वहीं शिक्षक भर्ती नियमावली के बदलाव को लेकर नीतीश सरकार को घेरा और शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर को मूर्ख बता डाला। Ashwini Choubey ने कहा कि Bihar की जनता सब समझ गई है और 24 के लोकसभा चुनाव में इसका जवाब मिलेगा। दरभंगा एम्स मामले पर नीतीश सरकार पर राजनीति का आरोप लगाया, कहा कि पीएम मोदी शिलान्यास करने Bihar न आए, इसलिए एम्स की जमीन को सरकार को इधर-उधर कर दी, लेकिन दरभंगा एम्स हर कीमत पर बनकर ही रहेगा। शिक्षा भर्ती के डोमिसाइल नीति को हटाने का विरोध छात्र कर रहे हैं, जिसे लेकर शनिवार को छात्र ने मार्च भी निकाला। इस दौरान पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया, जिसमें कई छात्रों को चोट आई है। वहीं इस मामलों पे छात्र को बीजेपी और Bihar के शिक्षकों का साथ मिल रहा है। 11 जुलाई को शिक्षक जो हैं वो सड़क पर उतरेंगे और 13 जुलाई को बीजेपी विधानसभा तक मार्च करेगी। तो जहां एक तरफ शिक्षक अभ्यर्थी सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ विपक्ष यानी कि बीजेपी को इन शिक्षक अभ्यर्थियों का साथ मिल गया है। 13 जुलाई को बीजेपी विरोध प्रदर्शन करेगी और सड़क पर उतरेगी। जहां एक तरफ लगातार Bihar सरकार से शिक्षक अभ्यर्थी ये मांग कर रहे हैं कि शिक्षक नियमावली में जो संशोधन किया गया है, जो डोमिसाइल नीति हटा दी गई है, उस डोमिसाइल नीति को वापस लाया जाए। वो बीपीएससी के एग्जाम देने को तैयार है, राज्यकर्मी के दर्जा वो बीपीएससी एग्जाम देकर पाने को तैयार है, लेकिन जो ये डोमिसाइल नीति सरकार ने हटा दी है, ये नीति को हर हाल में सरकार वापस ले। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। यानी अपडेट्स के लिए देखते रहे News4Nation.